हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू हरो लेंड अगर आप ने वीवर्स से और हरो कंटेंट प्रसंद करते हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ओन कर लिजे ताकि आप हमारो कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाएं आज मैं जिस मूई का एक्स्प्रेनेशन करने वाला हूँ उसका नाम है अलजीन जो की 2013 में रिलीज हुई थी जिससे हसन कारा काडी ने डारेक्ट किया है दोस्तो ये बहुत क्रीपी और बहुत डिस्टरबिंग मूवी है और इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं क मुझे भी इस मूई को देखते समय गुजबामस आ गए थे तो वीडियो को पुरा जरूर देखिएगा और हम ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते हैं मूवी की तरफ दोस्तों ये एक सची घटना पर आधारित मूवी है और मूवी के स्टार्टिंग में हमें ये मेसेज दिखाय जाता है जिसका मतलब होता है कि अंटोलिया शेयर में हर साज 14 लोग गायव हो जाते हैं जिसका कोई ठोस सबूत या कारण नहीं पता चलता सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि एक कमरे के रॉकिंग चेर पर एक डरावनी सी डॉल रखी हुई है और दूसरे कमरे का दर्वाजा अपने अब खुल जाता है और वो चेर अपने आपी हिलने लगती है कमरे की दूसरी तरफ एक लड़की सो रही थी जो अचानक उठ कर घर से बहार चली जाती है और दूसरे कमरे का दर्वाजा ताले से खुल कर कमरे के अंदर इंटर होती है उसके हातों में वही डरावनी गुडिया थी वहां अंदर वाले कमरे में जाती है जहां का नजर बहुत ही डरावना था वह अंदर एक डरावनी बोड़ी को देखत जिस पर कीले ही कीले मंडरा रहे थे और वो उस बॉड़ी से डर कर कमरे से बाहर आती है जहां उसे कोई शेतानी ताकत पकड़ लेती है और अंदर कमरे में पड़ी बॉड़ी जाग जाती है सीन यही कट होता है और एक आदमी फोन पर एक न्यूज रिपोर्टर से बात कर रहा होता है वह आदमी उसे बताता है जो लड़की गायब हुई है उसके पीछे कोई शेतानी कारण है जिसे लोग समझ नहीं रहे हैं जिस पर वो रिपोर्टर कहता है कि यह सब मन घड़न बात भी ऐसा ही हुआ था और उस समय डेमन यानि कि शेतान की आवाज एक टेप रिकॉर्डर में रिकॉर्डड़ है और वो रिपोर्टर उस आदमे की बात को बीना सुने फोन कार्ड़ देता है और हम देखते हैं कि वो डेमन की रिकॉर्ड़र टेप प्ले होती है जिसमें तुफान नाम का एक लड़का कलब में थोड़ा अपसेट बिठा हुआ था जबकि उसके दोस्त बरीज और अकीन पार्टी में एंजॉय कर रहे थे बरीज उसके लिए ट्रिंक लाता है और उससे कहता है कि वो कब तक अपनी गलफ्रेंड से हुए जगड़े को लेकर मायू जगड़े पार्टी इंजॉय करने को कहता है इधर तुफान की गलफ्रेंड जइनप अपनी फ्रेंड जएले के घर होती है जो की टेरो कार्ड डिडर थी वो जएनप के कार्ड डीड कर रही थी और कार्ड के अनुसार वो जएनप को बताती है कि उसकी जिन्दगी में कोई आने वाला है जेनप उस शक्स के बारे में उससे पूछती है तो जएले उसे एक और कार्ड निकलने को कहती है जिस पर की शेतान का नाम लिखा था बात को पलेट तो हुए जायले कहती है कि उसे अपने बॉइफ्रेंड से हुई लड़ाई को भूल कर बाहर इंजॉय करना चाहिए जिस पर जेनप कहती है कि उसका मन नहीं है लेकिन जायले के फोर्स करने पर वो चली जाती है ये लोग उसी कलब में जाते हैं जहां तुफान और उसके फ्रेंड्स थे और उन्हें वहां तुफान किसी दूसी लड़की के सांद दिखता है जो अकिन के साथ आई थ जेनप गुसे में तुफान को धपड मारकर बाहर अकेले ही चली जाती है और तुफान उसके पीछे पीछे जाता है और दोनों की सड़क पर खुब लड़ाई होती है तुफान उसे समझाने की कोशिश कर रहा था लेकिन जेनप गुसे में उससे रिष्टा तोड़कर वहा किन अंदर कोई नहीं था बस बहुत सारे कॉपरचस थे जो कि एक सेटैनिक फिगर में तब्दिल हो जाते हैं और जेनप को एक विजन आती है जिसमें एक लड़की पानी में डूब रही होती है और वो अपनी माँ को आवाज लगाती है तुफान जेनप के पीछे पीछे और जेनप की जोड़ा चीक सुनकर उस घर में जाता है जहां उसे जेनप बेहुश पड़ी मिलती है वो जेनप को उठा कर वहाँ से हॉस्पिटल ले जाता है और हॉस्पिटल में जेनप की माम और बाकी के फ्रेंड्स भी वहाँ आ जाते हैं डॉक्टर जेनप की माम को बत उससे मिलने जाते हैं जहां तुफान उससे कल रात के लिए माफी मांगता है और उस घर में जो भी कुछ हुआ था उसके बारे में पूछता है लेकिन जैनेप को कुछ भी याद नहीं था सभी लोग जैनेप को होस्पिटल में आराम करने के लिए छोड़कर अपने अपने घ कर गलने लगती है वो उसे चू कर देखता है लेकिन उससे एक जोड़ता जटका लगता है और उसके नाखून काले पढ़ने लगते हैं इधर हॉस्पिटल में जैनेप को अपने रूम के बाहर एक छोटी लड़की दिखती है जिसकी गुड़िया नीचे जमीन पर पड़ी जैनेप जब गुड़िया को उठाने के लिए नीचे जुकती है तो लड़की अचानक उससे गुड़िया छुड़ा लेती है और वह लड़की कहीं गायब हो जाती है जैनेप वहां से वाश्रूम की ओर जाती है और वो भी ये देखती है कि उसके नाखून भी काले पढ़ रहे हैं तभी वाश्रूम की बिजली अचानक चली जाती है और चारों तरफ अंदेरा हो जाता है जब जैनेप आयने में खुद को देखती है तो उसे खुद का एक अलगी चेरा नजर आता है जिससे डर कर वह बाहर कोरीडूर की तरफ भाग जाती है जहां सीड़ियों पर उसे दो बच्चे दिखते हैं जो काफी डराओने थे जैनेप भाग कर फिर अपने कमरे में आ जाती है और यहां भी कोई उसके कमरे में वही गंडी सी गुडिया फेक कर चला जाता है जैनेप को लगता ही यह उसी लड़की की गुडिया है और उसी लड़की में यह हरकत की वो उसे पकड़ने के लिए बाहर जाती है और जैनेब खुद को एक डराओने घर में पाती है जहां उसे दर्वाजे के पीछे किसी के हाथ दिखाई पड़ते हैं और उसे आइने में कोई परचाई दिखाई पड़ती है लेकिन तभी होस्पिटल की नर्स उसे होश मिलाती है और जैनेब खुद को हस्पिटल के कॉरीडोर में पाती है सीन चेंज होता है और तुफान अपने घर पर सो रहाता तब ही उसके फोन पर जैनेब का कॉल आता है और जैनेब उसे तूरंत एक अंजन जगे पर आने को कहती है तुफान उसकी मदद के लिए अपने घर से निक गया था तुफान जैनेब के पीछे अंदर उस घर में जाता है और देखता है कि जैनेब सामने बेटी है वो तुफान की तरफ देखती है और वो उसके सर पर एक लकड़ी के डंडे से मार देती है जिससे की तुफान नीचे गिर जाता है और वो देखता है कि वहां एडमिट थी जैनेब तुफान से कहती है कि उसने उसे कोई कॉल नहीं किया और वो तो पूरा टाइम हॉस्पिटल में ही थी वो तुफान से ये भी कहती है कि उसे भी डारावने सपने आ रहे हैं जिसमें एक औरत अपनी बच्चे के बारे में उससे पूछ रही है इधर उन लकिन कहता है कि वो जो पानी पीते हैं उसमें मेगनीशियम की मात्रा ज्यादा होने से उनके नाखुन काले पड़ रहे हैं और किसी वाइरस के कारण उन्हें हैल्यूजिनेशन आ रहे हैं जायले जोकी टेरो कार्ड डिडर थी वो कहती है कि उन्हें किसी आत्मा से बात करक लेकिन वो किसी तरह से सभी दोस्तों को कन्वेंस कर लेती है रात को सभी फ्रेंड्स जैले के बतायनुसर आत्मा से कॉंटेक्ट करने के रीच्वल में शामिल हो जाते हैं जैले सभी से कहती है कि रीच्वल के दोरान सभी एक दूसरे का हाथ पकड़ेंगे और कोई भी हाथ नहीं छोड़ेगा रीच्वल चली रहा था कि अचानक जैनेप का फोन बजने लगता है जैनेप वहाँ से उठकर कॉल उठाने चली जाती है जिससे की रीच्वल पूरा नहीं हो पाता और फोन पर पता चलता है कि जैनेप की मॉम घर आ रही है जिस कारण सभी दोस्तों को वहाँ से जाना पड़ता है सभी दोस्त अपने घर जा चुके थे जैले अपने घर पर टीवी देख रही थी कि अचानक टीवी अपने आप बंद हो जाती है जैले टीवी का प्लक चेक करने के लिए अपनी जगह से उठकर टीवी के पास जाती है और तभी अचानक पुरे रूम के लाइट बंद हो जाती है और जब जायले पलटती है तो वो खुद की डेट बॉड़ी को सोफे से सटा हुआ देखती है और उसके पास तू भयानक आखे चमक रही है और तभी जायले के फादर उससे होश मिलाते हैं वो समझ नहीं पा रही थी कि आखिर ये हो क्या रहा है सेम दिंग बरीज के साथ भी हो रही थी बरीज अपने रूम में बेटकर अपने लेपटॉप पर कुछ काम कर रहा था साथ ही लेपटॉप पर म्यूजिक चल रहा था तब ही बरीज की मौम उसके कमरे में आती है और वहां की खिड़की लगा कर बरीज को म्यूजिक कम करने को क्योंकि उसके फादर दूसरे कमरे में सो रहे थे। बरीज मुजिक बंद कर देता है और उसकी मौम वहाँ से चली जाती है। और उसकी मौम के जाने के बाद उसका लैपटॉप का म्यूजिक अपने आप ही तेज आवाज में बजने लगता है क्योंकि बरीस के फादर दूसरे कमरे में सो रहे थे उसकी मौम एक बार फिर बरीस के रूम में आती है लेकिन इस बार वो बहुरती गुस्से में थी बरीस की मौम की गरदन अजीब तरह से चटा करही थी वो जमीन पर बेसूद गिर जाती है और उसकी शकल एक दम से बदलने लगती है बरीस के पीछे काले लिबास में एक औरत खड़ी थी तबी बरीस को होश आता है और उसे पता चलता है कि ये सब एक ब्रहम था बरीस के लेपटॉप का म्यूजिक अभी भी चल रहा था और वो खिलकी भी खुली थी बरीस इस भायनक दरश से समला ही था कि उसकी मौम गुसे में उसके कमरे में आती है और वो खिलकी को दोबारा लगाती है बरीस सोची रहा था कि जो भी हो रहा है वो तो पहले ही हो चुका है इतने में उसकी मौम बहती गुसे में और डरावनी आवाज में मुजिक बंद करने को कहती है और उसकी आखे काफी डरावनी थी जिससे आप भी देख सकते हैं अब इन पाचो फ्रेंड्स का जीना मुश्किल हुआ पड़ा था सभी को तरह तरह के विजन्स आ रहे थे जिसका कारण उन्हें पता ही नहीं चल रहा था अगली सुबह सभी आपस में इन हॉंटिंग्स के बारे में बात करते हैं और जैले सभी से कहती है कि उन्हें किसी होजदा यानि की जाड़फुक वाले से बात करनी चाहिए जिस पर बाकी के फ्रेंड्स सैमयती नहीं जताते लेकिन और कोई दूसरा रास्ता न होने के कारण उन्हें जैले की बात माननी पड़ती है और वे तुरंत उस होजदा के पास चले जाते हैं होजदा एक बड़े से पानी के बरतन में कागज पर कुछ इस्पेल लिखकर कागज को उस बरतन में डालता है जिसमें की एक जिन्दा मचली भी थी जब वो कागज पूरा भीग जाता है तो होजदा उस कागज को निगल लेता है और निगलता ही उसे उल्टी आने लगती है और उसके मूँ से एक बड़ी सी सुई निकलती है वो सभी लोगों को आखे बंद करने का बूलता है और वो सुई उस जिन्दा मचली में दे मारता है जिससे की जेनाप उटकर दूसरी भाशा में कुछ बूलती है जिसका मतलब था कि इन सभी ने डेमन के पास जाने का फैसला खुद किया है और इस सभी सजा के लायक है होजदा सुई निकल लेता है और सब पहले की तरह हो जाता है होजदा उने बताता है कि समस्य कुछ जादा ही बड़ी और खतरनाक है वो उनकी मदद नहीं कर पाएगा लेकिन वो एक शक्स को जानता है जो उनकी मदद कर सकता है वो उन पाचों फ्रेंड्स को उस पुराने घर में जाने को कहता है जहांकि उन्हें विजन साते थे और तब तक होजदा उस इंसान को वहाँ लेकर आ जाएगा तुफान जेनाप और सभी फ्रेंड्स उस घर में जाते हैं जहां उन्हें बहुती अजीब अजीब आवाजे आ रही थी कुछी देर में होजदा विक्ति को लेकर वहाँ आता है जिसका नम आकेप था और वो इस्तानबूल का रहने वालब था वो उन्हें तीन डार्कनेस के बारे में बताता है एक जन्म से पेले की डार्कनेस, दूसरी मरने के बाद की डार्कनेस और तीसरी जो सबसे खतरनाग थी सोने के बाद की डारकनेस क्योंकि नीन में विर्टी आधा मरावा होता है इसलिए उने सपनों में भैयानक विजन्स आ रहे थे आकेब जमीन पर बेटता है और होजदा उसे एक लाल कपड़े से ढाग देता है जिससे की वो सीधा दूसरे पोर्टल में पोच जाता है जहां वो एक साप को देखता है और साप के हमला करने से पहले वो लाल चादर हटा देता है आकेब सभी से पूछता है कि उन्होंने साप के साथ क्या किया आकेन के इस सवाल से सभी लोग परेशान हो जाते हैं और एक दूसरे का चेरा देखते हैं और सांप वाली बाते उन्हें याद आती है वे सभी एक हफ़ते पेले पासी के एक बीच पर मस्ती करने गए थे जहां वे एक सांप को उसके बिल से निकाल कर पकड़ लेते हैं और उस बेजुबान जानवर को एक पॉलेथिन में बांध कर समंदर के किनारे फेक देते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं पता था कि जिस सांप को उन्होंने फेका है दरसल वो एक जिन है जो अपनी घायल मा के सांथ सांप का रूप लेकर रह रहे थे और इसी जिन की माँ उन सभी फ्रेंड से अपनी बेटे का बदला ले रही थी सभी फ्रेंड को लगता है कि वो सांप तो अभी तक मर गया होगा उस जिन्न की माँ उन्हें मार देगी लेकिन आकिन कहता है कि सांप बिना खाने और पानी के 10 से 12 दिन तक जिन्दा रह सकते हैं और उन्हें बिना वक्त गवाए वहाँ जाकर उसे ढूंडना चाहिए सभी फ्रेंड्स उसी बीच पर जाते हैं और बहुत महिनत करने के बाद आखिर करवेर सभी उस पॉलेथिन बैक को ढूंड लेते हैं जिसमें की वो जिन सांप के रूप में थी वे सब यही दुआ कर रहे थे कि वो अंदर जिन्दा हो वे पॉलेथिन खोलते हैं और उस सांप को बाहर निकालते हैं खुश किसमती से वो सांप जिन्दा था वो चल कर आगे चली जाती है और अपने असली रूप में आती है वो जीन जिन्दा तो थी लेकिन भहुत ही गाहल थी वो उन सभी पांचों फ्रेंड्स को गुसे बरी नजरों से देखती है और अपनी मा के पास चली जाती है जो उसका बेदर्दी से इंतसार कर रही थी ये सारी बातें वो आदमी उस नियूज रिपोर्टर को कॉल पर बता रहा था जो कि मूवी के स्टार्टिंग से बाच्चे चल रही थी और ये आदमी और कोई नहीं बलकि वही होजदा होता है रिपोर्टर पूछता है कि वहां से आने के बाद उन पाचो फ्रेंड्स का क्या हुआ जिस पर होजदा बताता है कि वो पाचो फ्रेंड्स एक रेस्टोरेंड में गये थे और एक पार्टी सेलिब्रेट कर रहे थे वहां से अचानक जनब गायब हो जाती है लगबक एक महीने तक बाकी के लोग उसे ढूंडते हैं लेकिन वो कहीं नहीं मिलती और अंत में वे फिर एक बार होजदा के पास आते हैं जहां आकेब उन से मिलता है वो उन सबसे कहता है कि होजदा यहां नहीं है लेकिन उन्हें पता था कि तुम सब लोग यहां आने वाले हो इसलिए वो रिच्वल की पूरी तैयारी करके गए हैं जिससे आकेब पर्फॉर्म करने वाला है आकेब सभी को बताता है कि वो जिन बच नहीं पाई और मारी गई और सजा के तोर पर कुल्यूस कबीले के जिन जैनेब को अपनी दुल्या में ले गए और अगर वे जैनेब को वापस चाते हैं तो उन्हें भी जिन की दुन्या में जाकर कुल्यूस कबीले के जिन को ये बताना होगा कि जैनेब ने उस बच्चे को नहीं मारा और जो कुछ भी हुआ वो सिर्फे गटना थी आकेप सारी तयारी कर चुका था वो सभी को सफेद बोरे में बंद करके रेसी से बान देता है एकिन अपने मुबाइल के कैमरा में सब कुछ रिकॉर्ड कर रहा था क्योंकि सबसे ज़्यादा वही डरा हुआ था आकेप रिच्वल शुरू करता है और आसपास से डरानी आवासे आने लग जाती है जिससे की आकेप बहुत ज़्यादा डर जाता है और अंदर से ही हुजदा को कॉल करता है जिससे की उसे पता चलता है की आकेप तो हुजदा के साथ ही है और जो उनके साथ ये रिच्वल पर्फॉर्म कर रहा है वो आकेब नहीं बलकि कुल्यूस कबीले का ही एक जिन है और वो सभी को अपनी दुन्या में ले जाने आया है यह सुनकर एकिन एक चाकू से उस रस्षी को काट कर बाहर आता है लेकिन वहाँ उसके अलावा और कोई नहीं था वो सभी को ढूंटता है और वो देखता है कि बाकी के फ्रेंड्स बुरी तरह से बंदे पड़े हैं कीड़े उनकी जिन्दा बोड़ी को खा रहे हैं और उनकी रूप को जिन अपनी दुन्या में ले गया है और देखते ही देखते आकीन को भी वो कुल्यूस कभीले का जिन अपनी दुन्या में ले जाता है न्यूस रिपोर्टर होजदा का मजाक उडाते हुए एक सवाल करता है कि अगर जिन उन्हें दूसरी दुन्या में ले गए हैं तो क्या महाँ वे जिन्ता होंगे या मर चुके होंगे लेकिन न्यूस रिपोर्टर को दूसरी तरफ से एक डरावनी आवास के साथ होजदा के एक चेक सुनाई देती है और मूवी यहीं खत्म हो जाती है दोस्तों मूवी के स्टोरी काफी सीधी और सिंपल है तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई कन्फुजन होगी लेकिन फिर भी कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते है मूवी के स्टार्टिंग और एंड में जो न्यूस पेपर कटिंग दिखाए जाती है वो असल जिन्दगी वाली जैनाब की थी जो कि अभी तक लापता है मूवी काफी क्रीपी है और इसके कई सारे सीन्स बहुत ही डिस्टरब्मिंग है अगर आप भी ये मूवी देखना चाते हैं तो ये इजी ली आपको यूट्यूब पर मिल जाएगी लेकिन बहुत खराब ट्रांसलेशन में अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजें क्योंकि होरोर अभी बाकी है